नमस्कार, मैं हूं Sanjay Sharma, आप देख रहे हैं 4PM News Network। अपने कुछ सवालों का समाधान आपसे चाहता हूं, कुछ राय आपसे लेना चाहता हूं, कुछ जानकारी आपसे चाहता हूं। देश के गृह मंत्री अमित शाह जी ने कहा, एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि पत्रकारों को एक्टिविस्ट नहीं होना चाहिए, पत्रकारों को सिर्फ खबरें लिखनी चाहिए, जो जहां दिख रही है खबर वो लिख देनी चाहिए, पत्रकारों को एक्टिविस्ट नहीं होना चाहिए। आज जो मैं आपसे बात करने जा रहा हूं, आज जो मैं आपसे संवाद करने जा रहा हूं, ये लखनऊ का, uttar pradesh की राजधानी लखनऊ का और मेरे ज़िंदगी के लिए भी एक अहम मुद्दा है। और मैं आपसे संवाद इसलिए करना चाह रहा हूं, आपसे पूछना इसलिए चाह रहा हूं कि अगर मैंने अमित शाह जी की बात मानी होती तो आज मैं एक ऐतिहासिक पल की पहला कदम, ऐतिहासिक पल के लिए उस मंजिल के जाने के लिए पहला कदम उठा नहीं पाता। अब आप सोच रहे होंगे कि अमित शाह जी के एक्टिविस्ट होने की और मेरे पहले कदम उठाने की, इन दोनों बातों का तारतम्य क्या है? आखिर मैं क्यों कह रहा हूं कि अमित शाह जी ने कहा कि एक्टिविस्ट नहीं होना चाहिए? पहले तो उसी बात पे आ जाता हूं कि गृह मंत्री जी ने कहा कि एक्टिविस्ट नहीं होना चाहिए, जो खबर जहां है वैसी ही दिखाना चाहिए। तो क्या आपको लगता है जो जहां है क्या वो वैसी खबरें दिखाई जा रही हैं? क्या इस देश की गोदी मीडिया पे जो हिंदू मुसलमान चल रहा है, क्या वाकई में इतना हिंदू मुसलमान का उन्माद है? जो सुधीर चौधरी, जो अंजना ओम कश्यप, जो रूप का लियाकत कर रहे हैं, क्या वो है? क्या ये वही है जो अमित शाह जी कह रहे हैं जो खबरें हों वैसी दिखनी चाहिए? नहीं है ना। मेरी राय एकदम जुदा है, मेरा सोचना एकदम जुदा है। मेरा मानना यह है कि पत्रकार को हर पल एक्टिविस्ट होना चाहिए, पत्रकार को हर पल जागरूक होना चाहिए। सोते जागते उसके जहन में, उसके दिमाग में ये बात होना चाहिए कि उसकी कलम से, उसके माइक से, उसके मुंह से जो निकले वो समाज हित में हो, देश हित में हो, आपस में प्यार और भाईचारा बढ़ाने वाला हो। पत्रकार के मुंह से जो सवाल निकले वो सत्ता से हो, विपक्ष से नहीं हो।
हमने जब पत्रकारिता शुरू की थी तो हमको सिखाया गया था कि सरकार जो बताती है वो विज्ञापन होता है और हकीकत में सरकार जो छुपाती है खबर वही होती है। लेकिन अब क्या हो रहा है? अब सवाल सत्ता से नहीं, विपक्ष से पूछे जा रहे हैं। इसीलिए गृह मंत्री कहते हैं कि पत्रकार को एक्टिविस्ट नहीं होना चाहिए। अब मैं आता हूं आज के इस विषय पर जो मैंने आपके सामने मुद्दा उठाया है, उठाने जा रहा हूं, इस विषय पे आपसे बातचीत करने के लिए। आप में से जितने मेरे दर्शक हैं, लाखों दर्शक हैं, पूरी दुनिया में देख रहे हैं, क्या आप कभी कल्पना कर सकते हैं कि आपके पास एक करोड़ रुपया हो और आप उसको छोड़ दें, सात आठ साल तक पूछे नहीं रुपया कहां पड़ा हुआ है, कूड़े के ढेर में बदल दें? सबका जवाब होगा नहीं। अगर आपके पास सौ करोड़ रुपया हो, आप क्या को कूड़ा होने के लिए छोड़ सकते हैं? जवाब होगा नहीं। 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 करोड़ रुपया हो, क्या आप उसको कूड़े में, कूड़े के ढेर में डालने की सपने में भी कल्पना कर सकते हैं? आपका जवाब होगा नहीं। जब आप नहीं करते तो फिर सरकार ऐसा कैसे कर सकती है? आपको लग रहा होगा ना आज मैं बड़ा घुमा घुमा के बातें कर रहा हूं, तो मैं आज आपको ये बताने जा रहा हूं कि आपके और मेरे टैक्स के खून पसीने के 900 करोड़ रुपए पे सरकार कैसे आग लगा रही है और फिर इस आग को बुझाने के लिए, आपके इन रुपयों को बचाने के लिए मैंने क्या किया, ये पूरा वीडियो आप सुनिएगा। और मैं ईमानदारी से आपके प्यार को चाहता हूं, इस पहल में आपका साथ चाहता हूं। मुझे प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये पहल सही है या नहीं है, मेरी ये एक शुरुआत सही है या नहीं है, और जो मैं काम करने जा रहा हूं वो आप सब लोग क्यों नहीं कर सकते, क्यों सरकार 800-900 करोड़ रुपए आपके मेरे टैक्स के पैसे पे ऐसे आग कैसे लगाई जाती सकती है। मैं शुरुआत कर रहा हूं, बता रहा हूं। मेरे पीछे एक बिल्डिंग देख रहे हैं आप और एक सज्जन देख रहे हैं आप। इन सज्जन का नाम है संजय सेठ। ये uttar pradesh की राजधानी लखनऊ के सबसे बड़े कॉलोनाइजर में एक हुआ करते थे। थे मैं इसलिए कह रहा हूं कि उन्होंने उस कंपनी से शायद अपना नाम वापस लिया। कंपनी का नाम था शालीमार। और ये संजय सेठ जी जो हैं, ये दो पार्टनर होते थे, संजय सेठ और खालिद मसूद, आज भी हैं, भले कागज में अलग हो लेकिन धंधे वंधे सब एक साथ हैं। लखनऊ में आप कहीं मालूम कर सकते हैं। और शालीमार ग्रुप ने लखनऊ में बहुत सारी सोसाइटियां बनाई।
ये उस दौर की बात है जब ये उन्होंने व्यापार बढ़ाना शुरू किया था और खालिद मसूद तब mayawati जी के बहुत करीबी थे, यूपी के एक बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट थे, mayawati के करीब थे और खालिद मसूद उनके करीब थे। इन दोनों ने mayawati के टाइम में अपना व्यापार को बढ़ाना शुरू किया, सरकार बदली और समाजवादी पार्टी की सरकार आई। ये सज्जन हैं, बड़े इंपॉर्टेंट सज्जन हैं, अरबपति सज्जन हैं, नाम है मेरे नामा राशि, नाम है संजय और सेठ, संजय सेठ। तो ये हैं संजय सेठ और ये मुलायम सिंह यादव जी के बहुत करीबी हो गए और उसके बाद इनका कारोबार दिन दुगना चार गुना बढ़ता रह गया। लखनऊ के सारे बड़े, सारी बड़ी पार्टियों की, सारे बड़े हस्तियों की ये शख्स शान बन गया। नाम है संजय सेठ। मुलायम सिंह यादव पे पता नहीं संजय सेठ ने क्या जादू किया कि मुलायम सिंह जी की कृपा इस आदमी पे होती चली गई और फिर इसका कारोबार दिन दुगना रात चौगुना बढ़ता चला गया। अब बात आई कि इसके कारोबार को और बढ़ावा कैसे मिले। इस सज्जन ने अपने और हाथ पैर फैलाने शुरू किए और ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, इसका नाम है J P N I C, J P N I C, Jayaprakash Narayan Kendra. Jayaprakash ji देश के एक महान नायक हुए हैं। उनके नाम पर ये एक लखनऊ की एक आलीशान बिल्डिंग समाजवादी पार्टी की सरकार में बनना शुरू हुई। लगभग 800 करोड़ तक का जो टेंडर था वो बढ़ के पहुंचा। तो जाहिर है जब मुलायम सिंह जी की कृपा थी इस शख्स के ऊपर, संजय सेठ के ऊपर, तो फिर ये जेपीएनआईसी का सैकड़ों करोड़ का काम इस शख्स को मिलना ही था। शालीमार को ये काम दे दिया गया। गौर से सुनिएगा, कहानी में ट्विस्ट आना बाकी है। और ये तब कहा गया कि इस शख्स को जो काम मिला है वो शायद टेंडर इसके लिए बनाया गया, ऐसी बातें तमाम होती रहीं। लेकिन फिर उसके बाद ये आलीशान बिल्डिंग बननी शुरू हुई और इस बिल्डिंग की चर्चा पूरे uttar pradesh में होती चली गई। तो ये जो बिल्डिंग देख रहे हैं आप, इसको बनना शुरू हो गया, इसकी भव्यता बढ़ने लगी। और फिर ये बिल्डिंग देखिए, इसका जो लुक था वो ये था।
ये बिल्डिंग तैयार हो गई समाजवादी पार्टी की सरकार में। इस बिल्डिंग को देखने के लिए दूर दूर से लोग आते थे। uttar pradesh की डीजीपी ऑफिस के अलावा ये पहली बिल्डिंग थी जिसकी छत पर, ये जो आप इसकी छत देख रहे हैं, इस छत पर हेलीपैड बनाया गया था। लोगों के लिए ये बड़ा उत्सुकता वाली बात थी कि हेलीपैड यानी हेलीकॉप्टर इसकी छत पर उतरेगा। कई मंजिला बिल्डिंग तैयार हो गई। लोग दूर दूर से देखने आने लगे कि आखिर ये बिल्डिंग कैसे बन रही है जिसकी छत पर हेलीकॉप्टर उतरेगा। अमिताभ बच्चन की आवाज़ में इसकी गैलरी तैयार हुई और बहुत शानदार इसके अंदर ऑडिटोरियम, कई सारे ऑडिटोरियम, स्विमिंग पूल, टेनिस और तमाम ऐसी सुविधाएं थी जो uttar pradesh की किसी बिल्डिंग में नहीं थी। ये एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। आप देख रहे हैं इसके सारे, ये बिल्डिंग के अब की हालत है और ये तब बननी थी। ये बिल्डिंग बननी शुरू हुई, बिल्डिंग खड़ी हो गई और जब तक इंटीरियर इसका अंदर का काम फाइनल होता, सरकार बदल गई और यहीं से कहानी बदलना शुरू होती है। अब कहानी कहाँ से बदलती है, हम उस कहानी पे आपको लाना चाहते हैं। कहानी फिर बदलती है और फिर कहानी घूम फिर के इसी शख्स के चारों तरफ आके रुक जाती है। सरकार बदली, Yogi adityanath इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बने और पहला पहला विवान, पहला विवाद हुआ। लोगों ने कहा कि संजय सेठ को करोड़ों रुपया, सैकड़ों करोड़ रुपया इस बिल्डिंग में फ़ायदा पहुंचाया गया है। संजय सेठ और इस बिल्डिंग का कनेक्शन सामने आने लगा और कहा गया कि संजय सेठ ने करोड़ों रुपया इस बिल्डिंग में कमाए हैं। जो काम हुआ है, शालीमार ग्रुप ने जो काम किया है वो मानक के अनुसार नहीं है, ऐसा भारतीय जनता पार्टी के नेता कहने लगे। और भारतीय जनता पार्टी के उस समय के आवास मंत्री कुदाल लेकर इसके, चूँकि लिफ्ट नहीं लगी थी, ऊपरी फ्लोर तक जाते, वहाँ खुदाई करके देखते कि कितनी धांधली हुई है। रोज अखबारों में खबर छपने लगी, काम रुक गया कि जेपीएनआईसी में बहुत धांधली हुई है। और उसके बाद ये शख्स पलटी मार गया। ये व्यापारी पलटी मार गया। इसको पता था कि भारतीय जनता पार्टी वो वॉशिंग मशीन है जिसमें मैं घुसूंगा, उधर से क्लीन होके निकलूंगा। जनचर्चा है कि करोड़ों रुपए की डील हुई और ये शख्स भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गया, जिसका नाम संजय सेठ है, और फिर बाद में राज्यसभा का सांसद भी बन गया।
लेकिन अब इस कहानी के बाद जिंदगी आपसे शुरू होती है। अब आप कहेंगे कि आपका क्या रोल है, यह आदमी सांसद बन गया, ये बिल्डिंग खड़ी हो गई, आपका इसमें क्या रोल है? तो फिर रोल आपका शुरू होता है। सांसद बनने से पहले जब जांच इसकी इंक्वायरी बैठ गई और जब यह आदमी पलटा तो वो जांच ठंडे बस्ते में चली गई। जांच ठंडे बस्ते में चली जाती, मुझे कोई समस्या नहीं है, लेकिन ये पूरी बनी बनाई बिल्डिंग पे काम रुक गया। यानी आपका 800-700 करोड़ रुपया, आपके मेरे टैक्स का पैसा, वो इस बिल्डिंग में आके रुक गया। अब मैं आपको वो तस्वीरें दिखाता हूँ। इतनी भव्य बिल्डिंग बन रही थी और उसके बाद इस बिल्डिंग की हालत ये हो गई, जगह जगह गंदगी इकट्ठी होने लगी, ये बिल्डिंग लगातार टूटने लगी। आप देखेंगे ये बिल्डिंग लगातार खराब हो रही थी, टूट फूट हो रही थी और बिल्डिंग में लगातार कई जगह से दरारें आने लगी थी। ये फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ। जाहिर है कि ये बिल्डिंग खड़े खड़े धराशायी हो रही थी। एक दो महीना नहीं, पाँच छः साल हो गए, जांच ठंडे बस्ते में चली गई, अधबनी बिल्डिंग खड़ी हुई, संजय सेठ एमपी बन गए और 700-800 करोड़ को सरकार भूल गई। आप सोचिए 800 करोड़ कितनी बड़ी धनराशि होती है। वो जांच में जो दोषी मिले, चाहे वो संजय सेठ हो या इंजीनियर हो या कोई हो, उनको फांसी पर चढ़ा देते हैं, लेकिन बिल्डिंग तो बनाते हैं। बिल्डिंग टूट रही थी, बिल्डिंग धराशायी हो रही थी, बिल्डिंग खराब हो रही थी और किसी को मतलब नहीं कि इतनी सुंदर से दिखने वाली बिल्डिंग इस हालत में आ रही है। अब मैं आता हूं अपने एक्टिविस्ट वाले रोल पर। मैं सड़क से लगभग रोज निकलता था, मेरा ऑफिस वहां पास में है। मैंने मार्च के महीने में मैं गया और मैंने इस बिल्डिंग पे एक रिपोर्ट तैयार करी। मैंने जो सवाल मैं आपसे आज कर रहा हूं, मैंने वो सवाल पूछे कि ये 700-800 करोड़ रुपया वेस्ट कर दिया गया, एक बिल्डिंग खड़ी है, इसको पूरा करके शुरू करा दीजिए, सरकार की आमदनी बढ़ेगी, 800 करोड़ का यूज होगा। मैंने रिपोर्ट दिखाई, कुछ नहीं हुआ। मेरे बहुत अच्छे लॉयर हैं हैदर जी, मैंने उनसे डिस्कस किया, नौजवान लॉयर अविनाश पांडे, उनके पास में हम लोग गए, हमने एक प्रत्यावेदन सरकार को दिया। जो मैं कह रहा हूं अमित शाह जी के एक्टिविस्ट वाला रोल मेरे अंदर शुरू हुआ। मैंने अप्रैल के महीने में डिटेल के साथ सरकार को एक प्रत्यावेदन भेजा कि इस तरह 800 करोड़ की बर्बादी करना ठीक नहीं है, ये बिल्डिंग बनाई जाए।
सरकार के कानों पर जून नहीं रहेंगी। हमने दूसरा प्रत्यावेदन भेजा और कहा कि अगर आपने नहीं किया तो हम अदालत की शरण में जाने को मजबूर होंगे। इसके बाद सरकार में थोड़ी हलचल शुरू होती है, मीटिंग वीटिंग होती है और जो मैं कह रहा हूँ कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मुकाम, फिर मैंने हाई कोर्ट में पीआईएल कर दी, एक जनहित याचिका कर दी। और उस जनहित याचिका में मैंने कहा कि मेरे और आपके खून पसीने की कमाई के पैसे, देखिए कितनी सुंदर बिल्डिंग है जो ऐसे टूट रही है, ये देख रहे हैं आप कितना कितना ख़राब लग रहा है ये। तो मैंने उस जनहित याचिका में कहा कि मेरे और आपकी कमाई के सैकड़ों करोड़ रुपया इस तरह ख़राब कैसे हो सकते हैं। आखिर मैंने हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट करी कि किसी भी तरह इस बिल्डिंग को शुरू कराया जाए और मुझे खुशी है कि मेरे इसी एक्टिविस्ट वाले रोल पर सरकार को हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दी। आप ये खबर देख रहे होंगे। हाई कोर्ट ने पूछा सरकार से कि आप एक महीने के अंदर जवाब दें कि आपने अभी तक ये बिल्डिंग क्यों नहीं बनाई, इस हालत में क्यों है। आप मुझे बताइए, क्या ये एक्टिविस्ट होना खराब है? मुझको यकीन है कि सरकार को लगेगा और सरकार के पास उपाय भी नहीं है। सरकार हाई कोर्ट से क्या जवाब देगी कि छह साल से 800-900 करोड़ रुपया, जिसकी कीमत बढ़ते बढ़ते अब शायद हजार करोड़ पहुंच चुकी होगी, इस बिल्डिंग को बनाया क्यों गया, बनाया गया तो शुरू क्यों नहीं कराया जा रहा? एक महीने का समय सरकार को दिया गया है। ये मेरी ज़िंदगी की एक उपलब्धि हो जाएगी अगर मैं और आपके सहयोग से हम लोग लखनऊ की इस सबसे बड़ी बिल्डिंग JPNIC को शुरू करवाने में हमें कामयाब मिलती है। तो मैं चाहूँगा कि ऐसा एक्टिविस्ट हर व्यक्ति हो, ऐसा एक्टिविज्म हर व्यक्ति के अंदर आए जो इस सड़ते हुए सिस्टम को जगा सके, सरकार से पूछ सके कि 800-900 करोड़ रुपया टैक्स के पहले पैसा, गरीब का पैसा वो बर्बाद हो रहे हैं और जो दोषी हैं, जो संजय सेठ हैं, वो भाजपा की वॉशिंग मशीन में जाके एमपी हो जाते हैं। इनके तमाम बड़े और कारनामे हैं, मैं आपको अगली रिपोर्ट में बताऊंगा। शालीमार समूह पे आरोप है कि उसने लखनऊ की तमाम सरकारी ज़मीनों पे कब्जा किया है, एक बहुत जगह एक अवैध पेंट हाउस बनाए हैं, उनको शमन करने के लिए डील चल रही है। मैं उसके लिए भी हाई कोर्ट में जाऊंगा, क्योंकि कोई बहुत बड़ा पूंजीपति, कोई बहुत बड़ा भू माफिया, कोई बहुत बड़ा बिल्डर, अगर उसको ये गलतफहमी हो जाए कि वो सत्ता के इतना करीबी है, गलत काम कर सकता है, तो मेरी और आपकी ड्यूटी है कि हम उसमें उसको ये समझाएं कि यार तुम सिस्टम से ऊपर नहीं हो, लोकायुक्त है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, जाके रिक्वेस्ट करें कि गलत चीज़ को रोका जाए।
आम आदमी के पैसों का सदुपयोग किया जाए। तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये पहल गलत है, सही है, मुझे ये करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। और अमित शाह जी, मुझे यकीन है कि आपको भी ये यकीन होगा होगा कि इस तरह का एक्टिविज्म करने से फ़ायदा होता है। सुना है संजय सेठ अब आपके घर भी पहुंच चुके हैं। इनकी कैंट की एक कोटी की कहानी है जो अमित शाह जी को ले जाके उन्होंने एक विवादास्पद आदमी का सम्मान कराया। तरह तरह की कहानी है, मैं आपको बताता रहूँगा, लेकिन मुझे आपकी राय का इंतजार रहेगा। अपनी राय से ज़रूर अवगत कराइएगा। शुक्रिया, थैंक यू.